अब देखें कि धर्तीमा नराज कभ होती हैं धर्तीमा तो प्रसंद रहती हैं सेहन करती रहती हैं पर बड़े-बड़े पीरों ने फुकीरों ने सिद्ध पूर्शों ने महापूर्शों ने कहा है धर्तिमा कहती है बच्चो मैं सब कुछ सेहन कर लूँगी मेरी उपर आप नदियां खोद लो आप घर बना लो आप फैट्रियां लगा लो गंदा बंदा पानी चोड़ दो मेरी कितनी भी खदाई करो मैं खुश होती हूँ कब धर्तिमा नराज होती है जब आप थैंक लेस होते हूँ धर्तिमा कहती है मैं सब वजन सेहन कर सकती हूँ पर जो थैंक लेस व्यक्ती है उसका वजन मैं नहीं सेहन कर सकती चाहे वो गुरू के प्रती थैंक लेस हो वो दोस्तों के प्रती थैंक लेस हो वाइक के प्रती थैंक लेस हो, हस्पेंट के प्रती थैंक लेस हो, बच्चों के प्रती थैंक लेस हो, किसी के भी प्रती जो कृत भेन व्यक्ति है, जो नाशुकरा व्यक्ति है, जो थैंक लेस व्यक्ति है, मां कहती है मैं उसका उसका वजन नहीं सहान कर सकती, आप देखो थेंकलेक्स व्यक्ति केत् walked पाप्पी होगा और जहाँ तक स्थिती है कि जब आप थेंकलेक्स व्यक्तियों के पास बैठते हो उनकी vibration से आप razor भी खराब होती है आप जतना ऐसे व्यक्तियों से दूर रहा सकते हो दूर रहने की कोश़श करो